Pharmacist की 17 गवर्नमेंट परमानेंट जॉब बात करेंगे इस वीडियो में। Hello everyone, welcome to my channel Amar Academy, this is Himanshu. जैसे कि आप जानते हैं, आप उस चैनल पे हैं जहां आपको pharma regarding news update, vacancy update, video lecture, study regarding सारा सब कुछ मिलता है आपको हमारे चैनल Amar Sayar Academy. अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं फार्मासिस्ट की, गवर्नमेंट की परमानेंट लगभग लगभग 17 फार्मासिस्ट की पोस्ट के बारे में हम बात कर चुके हैं। सर ये कहाँ पे वैकेंसी आई है? भैया ये वैकेंसी जो है राम मनोहर लोहिया आयुर्विज्ञान संस्थान लखनऊ उत्तर प्रदेश में ये वैकेंसी आई है और जिस वैकेंसी के बारे में हम बात कर चुके हैं, तो सर ये वीडियो किसके लिए है? तो भैया इसकी लास्ट डेट जो है वो 27/11/2022 है। जी हाँ, इसकी लास्ट डेट क्या है? 27/11/2022 है। और जैसा कि आप जानते हैं, जब नोटिफिकेशन आया था उसका इंफॉर्मेशन आपको मिल गया था और अब जब लास्ट डेट है वो लास्ट वीडियो में बना रहा हूं, अभी भी कोई स्टूडेंट को नहीं पता है और वो इस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में फिट हो रहा है तो वो एग्जामिनेशन फॉर्म भर सकता है। ठीक है जी। अब बात आती है सर ये ऑल ओवर इंडिया। जी हाँ, ऑल ओवर इंडिया का कैंडिडेट जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं, बट यहाँ पे थोड़ी सी टर्म्स एंड कंडीशन अलग थी फार्मासिस्ट की पोस्ट के लिए। तो क्या वैकेंसी है देखिए यहाँ पे ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिसपे कि मैंने आपको बता दिया। सबसे नीचे जाइएगा तो यहाँ पे देखिए रिक्वायरमेंट पोर्शन आ रहा है ना, नीचे में यहाँ पे रिक्वायरमेंट पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये नोटिफिकेशन आपको दिख रहा है, requirement for non teaching position जो है ये एक मेडिकल कॉलेज है। तो यहाँ पे देखिए आप देख पा रहे हैं 27/11/2022 है ना, मैं आपको बता देता हूं कब कब क्या इसको रहने वाला है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सर 11/10/2022 से स्टार्ट हुआ है, 27/11/2022 जो है इसकी लास्ट डेट है। और ये एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ मिलेगा सर, अप्लाई कैसे करना है, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं अप्लाई now की सीधी सीधी लिंक जो है आपको यहाँ पे मिल रही है। एडवर्टीजमेंट के लिए ये वाला क्लिक करना है और यहाँ पे सारा सब कुछ मेंशन है। तो जैसे ही एडवर्टीजमेंट पे आप क्लिक करिएगा तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, देखिए पीडीएफ को खोलेंगे तो ये कुछ पीडीएफ आपके सामने खुली हुई नजर आएगी। वैसे तो हम इसके बारे में बात कर चुके हैं, फिर भी मैं शॉर्टली आपको बता दूंगा कि किस हिसाब से इसकी एलिजिबिलिटी थी। तो ये नोटिफिकेशन है, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है और यहाँ पे देखिए आप देख पा रहे हैं ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट मैंने यहाँ पे हाईलाइट कर ली है। हम बात करते हैं हमेशा फार्मासिस्ट की वैकेंसी के लिए, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये जो वैकेंसी है फार्मासिस्ट की है, ठीक है भाई, ये फार्मासिस्ट ग्रेड थर्ड की वैकेंसी है, सी लेवल 5 सेंट्रल गवर्नमेंट का है, ठीक है जी। और टोटल मिला के आप देख पा रहे हैं 17 पोस्टें हैं। जी हाँ, कितनी पोस्टें हैं? 17 पोस्टें हैं। अब यहाँ पे सर ये जो वाला तो ठीक है, अब इसकी एलिजिबिलिटी बढ़ाए, क्योंकि एलिजिबिलिटी में अगर एलिजिबल नहीं है तो क्या मतलब है। तो पहली बात तो ये जो है You UP government चलाती है, बट सेंट्रल गवर्नमेंट के हिसाब से यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट जो है वो एलिजिबल है, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, ठीक है। फार्मासिस्ट ग्रेड थर्ड। अब यहाँ पे क्वालिफिकेशन आप देखिए थोड़ी सी डिफरेंस है। डी फार्म है ना, diploma in pharmacy from recognise institute, three year experience जो है मांग रहे हैं लार्ज हॉस्पिटल एंड इंस्टीट्यूट में ना। आप डी फार्म है, आप एलिजिबल हैं और आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है जी, तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। बी फार्म वाले भी एलिजिबल है, बट यहाँ पे एक्सपीरियंस वाला लोचा है तो एक्सपीरियंस तो आपको मैंडेटरी होना ही चाहिए। अब कितना क्या कुछ है वो तो आप जब फॉर्म भरेंगे जब आपको पता चल जाएगा। पहले अगर एलिजिबिलिटी की मैं बात करूं तो डी फार्म और तीन साल का एक्सपीरियंस मांग रहे हैं यहाँ पे, और कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है नहीं, ठीक है जी। अब सर इसका फॉर्म तो हम भर देंगे, सर एप्लीकेशन फ़ी जो है वो क्या रहने वाली है, तो एप्लीकेशन फ़ीस थोड़ी सी ज़्यादा है आपकी, ग्यारह सौ अस्सी रुपये जो है इसकी एप्लीकेशन फ़ीस है। और इसी के साथ सर ये जो एप्लीकेशन फ़ी है, अब बताइए एग्जामिनेशन में क्या आएगा उसके बारे में हम बात करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, जिससे कि आपको आइडिया लग जाएगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, देखिए एज लिमिट इसकी अठारह से लेकर चालीस साल है, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे एग्जामिनेशन की मैं बात करूँ, एग्जामिनेशन की मैं बात करूँ तो देखिए कंप्यूटर बेस्ड ऐप का एग्जामिनेशन होने वाला है, ठीक है जी। कहाँ सा कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा जिसमें कि 60 मार्क्स के आपके क्वेश्चन जो है वो सब्जेक्ट रिलेटेड आएंगे, मतलब फार्मा रिलेटेड आएंगे। अगर आप फार्मेसी से तो फार्मा रिलेटेड है तो नर्सिंग से आएगा, 10 मार्क्स इंग्लिश के हैं, जनरल नॉलेज के हैं, रीजनिंग के हैं और मैथमेटिक्स के हैं। तो टोटल मिला के आपका कितना हो गया, हंड्रेड मार्क्स का आपका क्वेश्चन पेपर जो है वो आने वाला है। सर नेगेटिव मार्किंग है, जी हाँ नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे है जो कि यहाँ पे मेंशन है। क्वालिफिकेशन के लिए क्या है तो देखिए फिफ्टी परसेंट फॉर जनरल और फोर्टी परसेंट तो एस सी के लिए यहाँ पे रखा गया है। अब यहाँ पे काफ़ी सारे स्टूडेंट ने तो फॉर्म भर ही दिया होगा, तो आप लोग भी कमेंट कर रहे हैं ताकि काफ़ी से स्टूडेंट को पता चल रहा है कि सर हमने फॉर्म भर दिया, कोई दिक्कत नहीं है, ये एसेंशियल क्वालिफिकेशन मांग रहे हैं, ये एलिजिबिलिटी मांग रहे हैं, तो जो भी अदर स्टूडेंट है उनको भी हेल्प हो जाएगी थोड़ी सी कि किस हिसाब से रहने वाला है। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहूँगा, देखिए हाल ही में जो एम्स में फार्मासिस्ट की वैकेंसी आ रखी है, इसके रिगार्डिंग काफ़ी स्टूडेंट को कन्फ्यूजन है, सर इसका एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ से भरना है, कैसे भरना है। तो आने वाले वीडियोस में मैं आपको कंप्लीटली गाइड कर लूँगा किस हिसाब से आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, मैं आपको गाइड कर लूँगा, फॉर्म तो आपको ही भरना है। लास्ट में जाते जाते अगर आप एक अच्छी तैयारी कर रहे हैं, क्वेश्चन पूछा था उसमें से लगभग लगभग सारे स्टूडेंट का सवाल सही है और मुझे जान के ये बहुत ही अच्छा लगा। जी हाँ, अगर आप 50 बेड का हॉस्पिटल रन कर रहे हैं तो आपका अप्रोक्सीमेटली जो है वो तीन फार्मासिस्ट की रिक्वायरमेंट रहती है। बिल्कुल सही जवाब है। अब यहाँ पे एक और क्वेश्चन मैं आपके लिए लाया हूँ ताकि आप लोगों की तैयारी में मैं आपको टेस्ट करता रहूं किस हिसाब से तैयारी चल रही है। और जैसे कि मैंने आपको बताया फार्मासिस्ट की एग्जामिनेशन की तैयारी के रिगार्डिंग बहुत जल्द बहुत ही अच्छा नोटिफिकेशन अपडेट जो है आपको आने वाली है हमारे चैनल पर। अब क्या आ रही है देखिए, which among the following एंटी डेंड्रफ एजेंट के बारे में आपको बताना है भैया, है ना। किसके बारे में बताना है सर? एंटी डेंड्रफ एजेंट के बारे में हमें बताना है कि इन सभी में से एंटी डेंड्रफ एजेंट कौन सा है। तो पहला आपका हो गया zinc sulphate, selenium sulphide, zinc carbonate और नॉन ऑफ this. तो इसका आंसर जो है आपको बताना है और नेक्स्ट वीडियो में इसका भी आंसर आपको मिल जाएगा। लगभग तो आपको पता ही होगा, बट फिर भी जो स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, कमेंट करिएगा तो मुझे भी अच्छा लगेगा और मैं ऐसे ही आपके लिए इम्पॉर्टेंट सवाल जो है लाता रहूँगा, कुछ इंटरेस्टिंग। और हो सके काश ऐसा होगा कि आपके एग्जामिनेशन में इनमें से कोई सवाल आ जाएगा जो मैं आपको पूछ रहा हूँ, तो ज़रूर ज़रूर आप सबसे पहले मुझे ही याद करोगे। कैसा लगा इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को ऐसे informative pharmaceutic date, news update, vacancy update, video lectures के लिए। Keep watching, stay tuned.